अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी के लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट। ये वीडियो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जो लोग अभी सऊदी अरबिया में रहते हैं, क्योंकि सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से एक नई जानकारी दी गई है। मतलब यहाँ पर अगर आप गलती करते हो तो तुरंत आपको गिरफ्तार करने का आदेश सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से, सऊदी के लोक व्यवस्था की तरफ से दिया गया है। इसके साथ हम आपको बता दें कि अगर आप सऊदी में कहीं भी किसी भी जगह जाते हो तो आपके लिए वार्निंग भी जारी किया गया है। तो ये सारी जानकारी इस वीडियो में आपको बताएंगे, आप जरूर इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिले। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दें कि अपडेट सऊदी के लोक व्यवस्था विभाग के एक प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल सामी अल रबी रख की तरफ से, मतलब यहां पर कहा गया है कि अगर कोई भी उल्लंघन करता पकड़ा जाता है तो उसके लिए एक साल तक जेल और एक लाख रियाल का जुर्माना तुरंत लगाया जाएगा और तुरंत उसको गिरफ्तार भी किया जाएगा। हम आपको बता दें कि यहाँ पर जो अपडेट दिया गया है उसके अनुसार कहा गया है कि सऊदी अरब में भीख मांगना एक तरह से रूल्स के खिलाफ है और भीख मांगना, उकसाना या किसी का सहायता करना, तो ऐसे में यह जुर्म है। आप ऐसी कोई भी गलती ना करें। इसके साथ किसी को भी देखें तो आप जो है रिपोर्ट भी इसकी कर सकते हो। अगली अपडेट भी आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। अगर आप सऊदी अरब में रहते हो तो सऊदी के परिवहन मंत्रालय की तरफ से एक चेतावनी दिया गया है। मतलब यहाँ पर कहा गया है कि अगर आप भी मक्का और मदीना को जोड़ने वाले राजमार्ग पर चलते हो तो अभी भारी मात्रा में आंधी चल रही है और ऐसे में आप सभी लोग खतरनाक जो पल है उसका सामना कर सकते हो और तेज हवा भी चल रही है मदीना के अंदर, धूल भरी आंधी भी चलेगी। यहाँ पर कहा गया है कि सबसे बुरी तरह प्रभावित क्षेत्र बद्र अल रईस और याबू है। इसके साथ विभाग ने कहा कि ओला क्षेत्र के कई इलाके में भी धूल से प्रभावित होंगे। शाम छह बजे तक यह कार्य चालू रहेगा। इसके साथ कहा गया है कि इसी तरीके मक्का रियाद पूर्वी क्षेत्र में होने वाला है, इसलिए आप सभी लोग सावधान रहें और कहीं भी किसी भी तरीके से कोई भी गलती ना करें। इन जगहों पर जहां तक हो सके वहां तक ना जाएं। दोस्तों, अगली अपडेट सऊदी के पासपोर्ट के सामान्य निदेशालय की तरफ से कहा गया है कि अगर आप वापसी वीजा के लिए भुगतान करते हो तो आपकी जो फीस है वो रद्द नहीं की जा सकती है। मतलब यही है कि अगर आप किसी भी तरीके से निदेशालय को पेमेंट करते हो री एंट्री वीजा के लिए या संशोधित करते हो तो वहां पर अगर फेल्ड होता है या किसी भी तरीके की दिक्कत होती है तो वहां पर रिटर्न आपका पैसा नहीं होगा। आप दोबारा इसके लिए फिर अपना जो रजिस्ट्रेशन है, जो भी री एंट्री वीजा है वो जारी कर सकते हो, संशोधन कर सकते हो। तो आप जो है सतर्क रहें, आप पूरी तरह से गलती कोई भी ना करें। अगर आपसे गलती होती है तो आप किसी भी दुकान वाले से या अपने कपिल से सारा काम करवाएं।